एंजाइटी के वजह से Stammering या फिर Stammering के वजह से एंजाइटी, आइए हम इसके ऊपर बात करते हैं। दोस्तों, आप जब लोगों से बात करने के लिए जाते हैं तो बात करने से पहले ही आपके अंदर डर, हेजिटेशन एंड एंजाइटी फील होता है, जिसके वजह से आपको बहुत ज़्यादा Stammering का सामना करना पड़ता है। तो आपको इस चीज़ को देखकर यही फील होता होगा कि आपको एंजाइटी के वजह से Stammering होती है, डर के वजह से Stammering होती है। किसी ने मेरी वीडियो में कमेंट भी किया कि डर के वजह से, एंजाइटी के वजह से Stammering होती है, तो आप डर कैसे ओवरकम करना है, एंजाइटी को कैसे ओवरकम करना है, वो चीज़ बताइए ताकि हम उसको ठीक करके Stammering को ठीक कर सकते हैं। और ये बिल्कुल सच है कि जब आप लोगों के सामने बात करने के लिए जाते हैं, आपको जहाँ पे अधिक एंजाइटी फील होता है वहाँ पे आप ज़्यादा Stammering करते हैं। तो इससे तो क्लियर होता है कि एंजाइटी की वजह से Stammering होती है। और बहुत सारे लोगों ने यूट्यूब में वीडियो में भी डाला है कि एंजाइटी ही Stammering का मेन कारण है, लेकिन मैं आपको बता दूं रियलिटी में ऐसा नहीं है। वो मैं आपको अभी प्रूफ के साथ बताता हूं और लॉजिकली बताता हूं कि ये कैसे। Stammering और एंजाइटी ये दोनों एक दूसरे को इन्फ्लुएंस करता है, एक दूसरे को ये प्रभावित करता है, बढ़ा देता है। अब जब अधिक एंजाइटी होती है तो आपको अधिक Stammering होती है, अधिक Stammering होती है तो आपको अधिक एंजाइटी होता है। ये दोनों एक दूसरे को इन्फ्लुएंस करता है, इम्पैक्ट डालता है, बढ़ा देता है। Stammering अगर आग है तो एंजाइटी पेट्रोल है, दोनों अगर मिल जाए तो क्या हो सकता है वो आप समझ सकते हैं। लेकिन रियलिटी में एंजाइटी की वजह से Stammering नहीं है, हम वो चीज़ प्रूफ करते हैं लॉजिकली। मुझे एक चीज़ बताइए कि एक नॉर्मल इंसान जिनको Stammering की प्रॉब्लम नहीं है, अगर वो पब्लिक स्पीकिंग नहीं किया है कभी और उनको अगर हम हाथ में माइक पकड़ा दे, सैकड़ों लोगों के सामने कुछ बोलने के लिए दे दे, उनका हाथ पैर कांपने लगेगा और वो भी कहीं ना कहीं एंजाइटी और फियर और हेजिटेशन फील करेंगे। लेकिन क्या वो Stammering करेंगे? नहीं। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि उनके माइंड में Stammering को लेकर कोई थॉट है ही नहीं। तो हम और आप इसलिए Stammering करते हैं क्योंकि हमारे माइंड में वो Stammering रिकॉल होता है हमारे माइंड में, या पास्ट एक्सपीरियंस हम फील करते हैं। अब मुझे एक चीज़ बताइए कि यहाँ पे उनको इतना ज़्यादा एंजाइटी होने के बावजूद भी उनको Stammering नहीं हुई, तो इसका मतलब सिर्फ एंजाइटी Stammering का कारण नहीं है। ये एंजाइटी की वजह से Stammering होगी ज़रूरी नहीं है।
Stammering का कुछ रीज़न और हो सकता है, हम उस पर बात करते हैं। जब आप अपनी फैमिली मेंबर से बात करते हैं, क्या तब आप डरते हैं? क्या तब आपको हेजिटेशन, फियर ऑफ जजमेंट आपके अंदर आता है? लेकिन आप में से ज़्यादातर लोग फैमिली मेंबर्स के सामने भी Stammering करते हैं या फिर फ्रेंड्स के सामने भी Stammering करते हैं। क्यों करते हैं? हाँ, आप में से बड़े सारे लोग बोलेंगे कि नहीं, मुझे फ्रेंड सर्कल के सामने Stammering नहीं होती क्योंकि मैं डरता नहीं हूँ। ओके, ठीक है, कोई बात नहीं। लेकिन जो लोग फैमिली मेंबर्स, फ्रेंड सर्कल में भी Stammering कर रहे हैं, वो क्यों कर रहे हैं? उनको तो वहाँ पे डर नहीं है। तो डर ना होने के बावजूद भी उनको Stammering हो रही है, एंजाइटी ना होने के बावजूद भी Stammering हो रही है। एक और एग्जाम्पल लेते हैं, एक और एक लॉजिक से समझते हैं। आप में से ज़्यादातर लोगों को बचपन से ही Stammering की प्रॉब्लम है, राइट? तो बचपन में आपको एंजाइटी किस बात की? आपके अंदर फियर ऑफ जजमेंट कहाँ से आता है? आप तो बिंदास बोलते हैं, लोग क्या सोच रहे हैं आपके बारे में वो तो आप बिल्कुल नहीं सोच रहे हैं, आप तो सिर्फ बोलने पर फोकस देते हैं, लेकिन फिर भी Stammering क्यों कर रहे हैं? Stammering पहले या एंजाइटी पहले? आप इस चीज़ को समझिए। एंजाइटी आपको इसलिए आता है क्योंकि आपको Stammering की प्रॉब्लम है। आप Stammering करोगे, ये थिंकिंग जब आपके अंदर आता है और वो आपके अंदर एक नेगेटिव इमोशन क्रिएट करता है और उससे आप एंजाइटी, डर ये फील करते हैं और वो चीज़ आपका बैलेंस को और भी ज़्यादा बिगाड़ देता है, क्योंकि एंजाइटी और डर की वजह से सांस कंट्रोल में नहीं होता। आप नोटिस किए होंगे, डर की वजह से सांस फूलने लगता है या एंजाइटी की वजह से सांस फूलने लगता है, सांस में कंट्रोल नहीं हो पाता। और सांस ही है जो स्टैम, जो वर्ड्स जो हम बोलते हैं उसका फाउंडेशन। अगर उसमें कंट्रोल नहीं है तो आप अटकेंगे। तो इसलिए एंजाइटी Stammering का कारण है ये बोलना बंद कर दीजिए। एंजाइटी Stammering को इन्फ्लुएंस करता है, बढ़ाता है, लेकिन आपको Stammering शुरू होने के पीछे कुछ और ही कारण था। एंजाइटी हर किसी को आ ही जाता है जिनको भी Stammering की प्रॉब्लम है। Stammering किसी भी रीज़न से स्टार्ट हो, लेकिन उनके अंदर धीरे धीरे एंजाइटी आने लगता है क्योंकि वो लोगों को कम फेस करते हैं और लोगों को कम फेस करने से आपके अंदर डर क्रिएट होगा, एक आम इंसान के अंदर भी होगा अगर उनको Stammering नहीं है तब भी। तो लोगों को फेस ना करने की वजह से जितना डर आपके अंदर क्रिएट हुआ है, उससे जितनी Stammering इन्फ्लुएंस हुआ है उतना Stammering कम हो जाएगी, उतनी Stammering कम हो जाएगी अगर आप लोगों को फेस करना चालू कर देंगे और आपके अंदर जो डर है वो डर कम हो जाएगा। तो डर अगर आप कम कर देंगे, लोगों से बात कर करके अगर आपके अंदर से हेजिटेशन, डर अगर आप कम कर लेते हैं, तो फिर आपकी Stammering काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। जितना डर की वजह से इन्फ्लुएंस होता था वो नहीं होगा।
तो Stammering को ओवरकम करने के लिए हमें ब्रीथ पे, स्पीड पर और आपके पॉजिटिव रेफरेंस क्रिएट करने के लिए आपके माइंड में वो चीज़ करना पड़ेगा। आपका बोलने का एक न्यू पैटर्न इंस्टॉल करना पड़ेगा आपका हैबिट के अंदर। उन चीज़ों को किए बिना सिर्फ डर और हेजिटेशन को ख़त्म करके या उस पर काम करने की कोशिश करेंगे तो वो कभी नहीं होगा Stammering ठीक, क्योंकि एंजाइटी और डर को अगर आप ख़त्म कर लेंगे तो Stammering जो है ना वो उतना कम हो जाएगा जितना आपका डर के वजह से या फिर हेजिटेशन की वजह से इन्फ्लुएंस होता था या बढ़ता था, लेकिन उतनी Stammering रहेगी। मतलब जितनी Stammering डर का कोई रोल नहीं था उसमें, उतनी Stammering तो रहेगी। तो आप नहीं डरेंगे तब भी आप Stammering करेंगे, अगर आपको Stammering का जो रूट है उस पर काम नहीं करेंगे तो। तो रूट पर काम करिए, उसको आइडेंटिफाई करिए, उस पर काम करिए, ठीक है। और आपको अगर कोई कुछ डाउट्स हैं और आप कुछ पूछना चाहते हैं, आपको कुछ बोलना है, आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Stammering care foundation को और करें अपने Stammering पब्लिक स्पीकिंग का सपना साकार। Download The App now.